हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं भरत सिंह आज आप सभी के लिए चैप्टर नंबर फाइव यानी चित्रकला का चैप्टर नंबर फाइव लेकर आया हूँ। चार चैप्टर हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आज पांचवा चैप्टर है पुनर्जागरण यानी नवजागरण। इसमें क्या हुआ इसके बारे में अध्ययन करेंगे। पहली बात तो ये रिनेसेंस का अर्थ क्या होता है, यही क्वेश्चन आता है पहला तो कि रिनेसेंस का अर्थ क्या होता है। तो रिनेसेंस का अर्थ क्या होता है, पुनर्जागरण। पहला क्वेश्चन कंप्लीट। और दूसरा, अब कोई क्वेश्चन नहीं है, दूसरा बात सुना, पुनर्जागरण एक ऐसी प्रतिष्ठित संस्कृति को के साथ शुरू हुआ, यानी एक ऐसी प्रतिष्ठित संस्कृति के साथ शुरू हुआ था। इस काल में नए प्रयोगों तथा नए तरीके की विवेचन शक्ति तथा नए नियमों की खोज का युग माना जाता है। किस काल को? इस काल को, नवजागरण काल को किसका माना जाता है, किस नई खोजों का युग माना जाता है? नए प्रयोगों, नए तरीके तथा विवेचन शक्ति, नए नियम तथा नई खोजों के, के गुण को जाना जाता है और इसी कारण इसे जागरण का युग भी कहा जाता है। इसी कारण पुनर्जागरण प्राथमिक से उच्च पुनर्जागरण तथा अंत में अति पुनर्जागरण रूप के रूप में फैला। और याद रखना कि चौदहवीं सदी के पुनर्जागरण में डुचो तथा मासाचियो नामक कलाकारों का उदय हुआ। और इनके पास क्या था कि इनके पास शरीर से संबंधित ज्ञान नहीं था, इनके पास शरीर से संबंधित ज्ञान कम था, परंतु इनके पास वास्तुकला का वर्णन करने की शक्ति बहुत थी। इनके पास वास्तुकला की वास्तुकला को वर्णन करने की शक्ति बहुत थी। फिर भी इनके पास शरीर की संरचना से संबंधित ज्ञान तो बहुत कम था, फिर भी क्या था इनके पास वास्तुकला को वर्णन करने की मेगा शक्ति थी। और इसी युग में याद रखना प्रकाश छाया संक्षिप्तकरण तथा पूरा ध्यान दिया गया। किसमें? पुनर्जागरण में किसका ध्यान दिया गया? प्रकाश छाया का पूरा ध्यान दिया गया। और लियोनार्डो विंची, माइकल एंजेलो तथा राफेल, इन, इन प्रसिद्ध कलाकारों का इसमें वर्णन हुआ है, यानी इनका प्रसिद्ध कलाकारों का इनका जिक्र हुआ है किसमें? पुनर्जागरण काल में। अब थोड़ा सा पढ़ लीजिए। रिनेसेंस का अर्थ है पुनर्जागरण। चौदह चौदहवीं सदी से सत्रहवीं सदी में कला और वास्तुकला साहित्य के पुनर्जागरण का चित्र करता है। पुनर्जागरण यूनान की तथा रोम के प्राचीन प्रतिष्ठित संस्कृति की पुनरुत्थान के साथ शुरू होता है। इस काल को नए प्रयोगों तथा नए तरीके की विवेचन शक्ति और नए नियमों का युग माना जाता है। इसी कारण इसे जागरण का युग भी माना जाता है। यही क्वेश्चन आता है कि इस काल को जागरण का युग क्यों माना जाता है, तो आंसर क्या होगा? नए तरीके की विवेचन शक्ति, नए नियम तथा नए खोजों का युग के कारण इस युग को जागरण का युग कहा जाता है। इस कारण पुनर्जागरण प्राथमिक, उच्च पुनर्जागरण तथा अंत में अति पुनर्जागरण के रूप में फैला। यानी पुनर्जागरण कितने प्रकार का होता है? तीन, प्राथमिक, उच्च और अति पुनर्जागरण।
यद्यपि चौदहवीं सदी, यद्यपि चौदहवीं सदी के पुनर्जागरण में डूचो तथा मासाचियो नामक कलाकारों का उदय हुआ और इनके पास शरीर से संबंधित ज्ञान कम था, फिर भी इनके पास क्या था, वास्तुकला को वर्णन करने की मेगा शक्ति थी। यही कारण है कि उन्होंने अपनी Painting में वैज्ञानिक साम्य और दृष्टिकोण को अच्छी तरह से चित्रित किया। इस युग के कलाकारों में शारीरिक संरचना के ज्ञान को अभाव था। किस युग में? पुनर्जागरण कलाकारों के में शारीरिक संरचना के ज्ञान का क्या था, अभाव यानी कमी थी। फिर भी उनकी चित्रकला में वैज्ञानिक अनुपात तथा अवलोकन का गुण देखने को मिलता है। पंद्रहवीं सदी के पुनर्जागरण काल में कला तथा प्रकृति में संतुलन समन्वय का पर पर्याप्त जोर दिया गया। प्रकाश एवं छाया, छाया संक्षिप्तीकरण तथा परिदृश्य, यहाँ रख लेना, परिदृश्य की संपूर्ण पता का पूरा ध्यान दिया गया। इस युग के बहुत प्रसिद्ध कलाकारों कौन कौन से नाम थे? लियोनार्डो, राफेल, माइकल एंजेलो का जिक्र किया जाता है। ये देख लीजिए। अब उद्देश्य में क्या आएगा, यहीं से क्वेश्चन भी आते हैं कि पुनः उद्देश्य में आपने इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ा, वही चीज़ क्या है उद्देश्य। और उद्देश्य से क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं। क्या क्वेश्चन बनते हैं कि ये मान लो ये सब क्वेश्चन बन जाए, पुनर्जागरण के विकास की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। दूसरा प्रश्न बन जाए कि इसका युग का विकास कैसे हुआ, इस कलाकारों में कृतियों को विशेष में कैसे लेख लिखें, तो ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो यहीं से हम क्वेश्चन बनाएंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट उद्देश्य जो भी क्वेश्चन की सीरीज चालू होगी जनवरी में, उसमें पाँच पॉइंट एक है वीनस का जन्म। शीर्षक क्या है? वीनस का जन्म। कलाकार सैंड्रो और माध्यम क्या था? कैनवस पर डिस्टेम्पर। काल था चौदह सौ पिचासी से छियासी। शैली थी पुनर्जागरण और संकलन क्या था? फ्लोरेंस में गैलेरिया देगली उफिजी। पहले तो इसका जान लीजिए क्या है। सेंट्रो ने वीनस का जन्म नामक एक चित्र बनाया। सेंट्रो ने वीनस का नामक एक चित्र बनाया। ये रहा आपके सामने चित्र, चित्र बनाया और इस चित्र में ग्रीस की प्राचीन देवी वीनस की सीपी से पैदा हुआ दिखाया गया है। और इसमें क्या दिखाया गया है? ग्रीस की प्राचीन देवी, ये रही ग्रीस की प्राचीन देवी को किससे, ये रही सीपी से पैदा हुए दिखाया गया है। निर्वस्त्र, निर्वस्त्र देवी सांसारिक प्रेम के स्थान पर आध्यात्मिक प्रेम को निरूपित करती है। किसको निरूपित करती है ये? आध्यात्मिक प्रेम को निरूपित करती है। और इसमें किस, इस स्त्री को कैसे दिखाया गया है? वेश्या के रूप में दिखाया गया है। इसको वेश्या के रूप में दिखाया गया है। इसी चित्र में एक ऋषियों की देवी उपस्थित है, यानी ऋतुओं की, सॉरी, ऋतुओं की देवी एक उपस्थित है। ये रही इसमें एक ऋतुओं की देवी। कौन सी देवी है ये? ऋतुओं की देवी। और ये क्या कर रही है? वीनस को फूलों से ढका हुआ एक कपड़ा देती है। ये रहा कपड़ा, वीनस से फूलों को कपड़ा दे रही है जिससे वो अपने निर्वस्त्र शरीर को ढक सके।
और दूसरी ओर पवन देव जैसे देवदूत वायु को प्रभावित करते हुए दिखाई देते हैं। ये देखो, दूसरी ओर पवन देव वायु को प्रभावित करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तथा और याद रखना, बायां कंधा असामान्य तरीके से किसी कोण पर झुका हुआ है किसका? निर्वस्त्र महिला का, यानी वीनस का। पढ़ लीजिए। चौदह सौ छियासी में सेंड्रो ने वीनस के जन्म नामक चित्र बनाया। दूसरी सदी के महान प्राचीन यूनानी कलाकारों की श्रेष्ठतम कृतियों से प्रेरणा पाकर नए चित्रों से इसकी गणना की जाती है। की जाती है। प्राचीन ग्रीक कलाकारों की प्रेरणा से बनी बनी ये कलाकृतियाँ पुनर्जागरण की सबसे बड़ी मिसाल है। इस चित्र में ग्रीस ग्रीस की प्राचीन देवी वीनस को सीपी के रूप से पैदा हुए दिखाया गया है। सौंदर्य तथा सत्य के प्रतीक के रूप में वह वीनस पूरी वैश्विक स्त्री के रूप में दिखाई दी। मैंने बताया ना किसके रूप में, वैश्विक स्त्री के रूप में। इसी चित्र में एक ऋतुओं की देवी उपस्थित है जो क्या कर रही है, फूलों से फूलों फूलों से ढका हुआ एक कपड़ा दे रही है, वो अपने शरीर को ढक सके। कौन? वीनस। दूसरी ओर पवन देव जैसे देवदूत वायु को प्रभावित करते हुए दिखाई देते हैं। वीनस इन दोनों के बीच में कैसी मुद्रा में खड़ी है? विनयशील मुद्रा में खड़ी है, जिसे देखकर प्राचीन गौतिक कला तथा मूर्तियों का स्मरण होता है। किसका स्मरण होता है इस वस्तु को देखकर, इस चित्र को देखकर? प्राचीन कला का। वीनस की शारीरिक संरचना पूर्ण रूप से प्राचीन तथा यथार्थवाद का प्रदर्शन नहीं है, क्योंकि वीनस पर झुका हुआ उसके शरीर के अंग पतले और लंबे। ये क्वेश्चन याद रखना, वीनस कैसी है? अंग उसके पतले और लंबे है। अप्राकृतिक प्रकाश के प्रयोग से चित्र में कोमल तथा शांति में सौंदर्य का आभास हुआ है। ये लाइन भी आपको याद रखनी है, यहाँ से क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन आंसर देख लीजिए कि पहला क्वेश्चन है, बोतिचेली के चित्र में वीनस का जन्म में क्या दिखाया गया है? तो कैसे दिखाया गया है इसका जन्म? आपने सीखा कि पानी में सीपी से पैदा हुए चित्र के। पहला क्वेश्चन क्या था कि बोतिचेली के चित्र में वीनस का जन्म में क्या दिखाया गया है? तो क्या दिखाया? पानी में सीपी से पैदा होते हुए उसे दिखाया गया है। पानी में सीपी से पैदा होते हुए से दिखाया गया है। सेकंड क्वेश्चन क्या है? इस चित्र में वीनस किस प्रतीक के रूप में चित्रित की गई है? तो किसके रूप में? सच्चाई के प्रतीक के रूप में इस चित्र में वीनस को दिखाया गया है। थर्ड क्वेश्चन क्या है? वीनस की शारीरिक संरचना कैसी है? ये थोड़ी सी लंबी है। ये रही, अभी ये क्वेश्चन आया था, आंसर आया था इसका कि ये थोड़ी सी प्राचीन यथार्थ को प्रदर्शन। वीनस की गर्दन लंबी दिखाई गई तथा बायां कंधा असामान्य तरीके से किसी कोण पर झुका हुआ है। यही इसका आंसर होगा थर्ड क्वेश्चन का। इस चित्र में प्रकाश का क्या रूप है? तो क्या है प्रकाश का रूप? ये रहा इसका आंसर। अप्राकृतिक प्रकाश के प्रयोग से चित्र कोमल तथा शांतिमय सौंदर्य को आभास होता है। पांच पॉइंट क्वेश्चन के सारे क्वेश्चन हल हो गए हैं और एक बार सीरीज जो भी क्वेश्चन सीरीज आंसर आ गई उनमें भी इनको हल करा दिया जाएगा। दूसरा है पाँच पॉइंट दो मोनालिसा।
शीर्षक क्या है? मोनालिसा। और कलाकार क्या है? लियोनार्दो। याद रखना कलाकार, ये क्वेश्चन आता है कि मोनालिसा के कलाकार कौन है, तो क्या है? लियोनार्दो। माध्यम पहाड़ी लकड़ी पर तेलीय रंग, ये भी याद रखना है। मोनालिसा का माध्यम क्या है? पहाड़ी लकड़ी पर तेलीय रंग करके इसे बनाया गया है। समय सोलहवीं शताब्दी और शैली पुनर्जागरणकालीन। संकलन लूव संग्रहालय कहाँ रखा गया है? लूव संग्रहालय जो कहाँ स्थित है? पेरिस में। ये देख लीजिए चित्र आराम से आप। पहले तो ये जान लीजिए लियोनार्दो कौन थे, तो ये कौन थे? इटालियन यानी इटली के चित्रकार थे। उस और उन्होंने क्या किया, उनकी प्रसिद्ध कलाकृतियाँ कौन कौन सी थी ये देख लीजिए। प्रसिद्ध कलाकृतियाँ तो Last Supper, Virgin of Rock, Mona Lisa, ये इनकी प्रसिद्ध कलाकृतियाँ थी जिनमें मोनालिसा बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। और इसमें मोनालिसा को कैसे दिखाया गया है? एक चित्र के रूप में, महिला के रूप में दिखाया गया है। ये देख लीजिए, लियोनार्डो विंची का एक इटालियन चित्रकार था, उसे एक वैज्ञानिक तथा कलाकार के रूप में जाना जाता है। उसकी विभिन्न प्रसिद्ध कलाकृतियाँ the the Last Supper, Virgin of Rock, Mona Lisa विशेष रूप में विशेष व्यापी ख्याति है। मोनालिसा को सोलहवीं शताब्दी में पहाड़ी लकड़ी पर तेली माध्यम में बनाया गया। कैसे बनाया गया? सोलहवीं शताब्दी में पहाड़ी लकड़ी, कोई पहाड़ी लकड़ी है उस पर तेलीय माध्यम के रूप में बनाया गया है। ये चित्र एक महिला का है जिसके चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट है मानो वह दर्शक का स्वागत कर रही है। यही क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि चेहरे, उसके चेहरे पर कैसी मुस्कुराहट है, यानी रहस्यात्मक, रहस्य मत, यानी रहस्य मत मुस्कुराहट है मानो वह दर्शक का का स्वागत कर रही है। लियोनार्डो ने इस चित्र को किसके रूप में बनाया? पिरामिड यानी स्तंभीय डिजाइन के रूप में बनाया गया है। उसके जुड़े हुए हाथ आधार का काम करते हैं। प्रकाश और छाया के प्रयोग में नाटकीय विषमता है। ये याद रखना, चेहरा, बाल, घूंघट तथा छाया जैसे विभिन्न तथ्यों से उद्दीप्त है। क्या लियोनार्डो ने इस चित्र को किसके रूप में बनाया? स्तंभीय डिजाइन रूप। स्तंभीय मतलब पिरामिड डिजाइन। उसमें जुड़े हुए हाथ आधार का काम करते हैं। प्रकाश छाया के रूप में नाटकीय विषमता है। याद रखना, चेहरा किसके रूप में है? बाल, घूंघट तथा छाया जैसे विभिन्न तथ्यों से उद्दीप्त है, यानी ढका हुआ है। किससे? चेहरा किस, किस चेहरे पर क्या क्या है उद्दीप्त है, यानी क्या क्या दिखाई दे रहे हैं? बाल, घूंघट तथा छाया जैसे विभिन्न ते दिखाई दे रहे हैं। और एक बात याद रखना, मोनालिसा के चित्र में उसके चेहरे पर बाल बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहे हैं, क्यों? फिर भी उस पर उसकी मुस्कुराहट के कारण, उस पर उसकी मुस्कुराहट से ही हम पता लगा सकते हैं ये एक महिला का चित्र है। मोनालिसा के चित्र में चेहरे पर बाल कहीं नहीं दिखाई देते और पलकें भी नहीं दिखाई देती, फिर भी एक महिला के चित्र की पर मुस्कुराहट उसकी आंखों को देखने से स्पष्ट दिखाई देती है। उसके मुंह पर देखने से मुस्कुराहट इतनी स्पष्ट नहीं दिखाई देती। इस चित्र के पार्श्व में एक विशाल प्राकृतिक दृश्य दिखाई देता है जिससे बर्फ से ढके पहाड़, घाटी तथा तिरछी नदी चित्रित है। मोनालिसा के चित्र के निरूपण में चित्रकारी लियोनार्डो की मनुष्य की प्रकृति से जोड़ने की दृष्टि परिलक्षित है। क्वेश्चन आंसर देख लीजिए, पाठगत प्रश्न 5.2। पहला क्वेश्चन क्या है, ये क्या है देख लो, ये पूरा नाम है इसका विंची, यानी लियोनार्दो दा विंची। विंची की विभिन्न कला क्षेत्रों में अपना योगदान किया। किस किस में? चित्रकार में अपना योगदान दिया, विभिन्न कला क्षेत्रों में अपना योगदान दिया। किसमें दिया? चित्रकारी में अपना योगदान दिया। मोनालिसा की इतनी प्रशंसा क्यों की जाती है? तो आपने पढ़ा होगा कि एक रहस्यमय मुस्कान जिसमें लगता है कि वह दर्शक का स्वागत कर रही है, यही आया था इसका आंसर। यह रहा पहाड़ी लकड़ी तेली माध्यम में यह महिला जिसके चेहरे पे एक रहस्यात्मक मुस्कुराहट है, जो मानो वह दर्शक का स्वागत कर रही है। और तीसरा क्वेश्चन क्या है, इस चित्र की पृष्ठभूमि क्या है, यानी मोनालिसा के चित्र की पृष्ठभूमि क्या है? तो क्या है? पहाड़ी, नदी दृश्य, नदी दृश्य इस चित्र की पृष्ठभूमि है। मोनालिसा को किस माध्यम में बनाया गया है? तो आपने पढ़ा गया, पढ़ा होगा कि किस माध्यम बनाया, पहाड़ी लकड़ी तेलीय रंग के माध्यम में से बनाया गया है। इसका माध्यम है क्या है? पहाड़ी लकड़ी तेलीय रंग में इसका माध्यम है। हमने आज पार्ट फर्स्ट है, पार्ट सेकंड में ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड चैप्टर में हम पिएटा और पिएटा और द नाइट वॉच के बारे में अध्ययन करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो आपको लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। और आज का क्वेश्चन है आपका ये बताना कि ये क्वेश्चन है कि मोनालिसा, ये चलो ये क्वेश्चन पूछ लेता हूँ आपसे कि जो लियोनार्डो विंची थे, लियोनार्डो विंची, चलो छोड़ो कि आप क्वेश्चन पूछेंगे आपसे, आप तो <laughs> लाइक कर देना वीडियो को। Okay bye.